हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं ड्राइव डाउन और दोस्तों बीएस सिक्स स्कूटर के ऑप्शन्स में अब आपको एक और ने स्कूटर देखने को मिलेगा क्योंकि होंडा ने लॉंच कर दिया है बीएस सिक्स कंपैटिबल इंजिन के साथ डियो को होंडा का डियो स्कूटर बीएस फोर से अपडेट करके बीएस सिक्स में लॉंच होने के साथ साथ आपको स्कूटर के अंदर और और बी काफी सारे ने चेंजिस देखने को मिलेंगे Honda Dio आपको दो वेरिंट्स में मिलता है जो की है Honda Dio Standard और Honda Dio Deluxe Honda Dio Deluxe का जो प्राइस है वो 63,340 रुपीज का है और जो इसका स्टेंडर वेरिंट है उसका प्राइस 59,990 रुपीज का है ये दोनों ही प्राइस की जो फिगर से हैं दोनों ही X शोरूम है और इस प्राइस अपडेट के साथ-साथ ये जो स्कूटर है वा आपको पहले से लगबग साथ हैर ज्यादा महेंगा मिलेगा अगर हम कंपेर करें इसके स्टेंडर वेरिंट को तो Honda Dio BS6 में आपको 110cc का एंजन दिया गया है और ये इंजन आपको 7.80BHP की पावर और 9NM काड टॉक जनेट करके देता है Honda Dio के स्टेंडर वेरिंट में आपको 4 कलर ओप्शन्स मिलेंगे जो की होंगे ग्रे मेटैलिक, जैजी ब्ल्यू, स्पोर्ट्स रेड और और औरेंज इसके लाबा इसके डिलक्स वेरिंट में आपको 3 कलर ओप्शन्स मिलेंगे जो की हैं येलो मेटैलिक, ड्रे मेटैलिक और रेड मेटैलिक इसके बात करें Honda Dio B6 के अपडेट्स और नए फीचर्स की तो स्कूटर के अंदर आपको एक silent start system दिया गया है और इसके अंदर आपको fully digital instrument cluster मिलेगा जो की एक optional side stand down engine inhibitor के साथ होगा Honda Dio B6 का जो अन्या instrument cluster होगा ये आपको दिखाएगा average fuel efficiency, स्कूटर की range, real time efficiency और service view indicator भी इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा Honda ने अपने scooter की looks को भी improve किया है और कुछ जरूरी features भी दिये गए है जैसे कि बात करने इसके looks की तो इसके अंदर आपको एक LED headlight भी देखने को मिलेगी और इसके अंदर आपको external fuel filter cap भी देखने को मिलेगा साथ ही इसके अंदर आपको telescopic fork और 12 इंच का front wheel देखने को मिलेगा जो कि आपको पहले 10 इंच का आपको मिलता था और इसके अलावा आपको Honda DOBS 6 में जो wheelbase दिया गया है वो 22 mm का है Honda DO को सबसे पहले 2002 में launch किया गया था और इस scooter ने top 10 scooters में भी अपनी जगा बना रखी है और अगर आप Honda brand को पसंद करते हैं पर आप इसका बहुत ज़्यादा बिकने वाला common scooter Activa नहीं लेना चाहते तो Honda के DO भी आपके लिए क्छ उप्शन रह सकता है जहां Honda Activa का जो price है standard variant का वो 63,900 के आसपास का है वहीं Honda DO standard version आपको 59,990 रुपीज का बढ़ता है ये दोनों ही X-Thorum figures है Honda DO BS6 में आपको 6-year का warranty package में मिलता है जिसमें 3-year की standard warranty है और 3-year की आपको optional X-standard warranty का option दिया गया है तो उस्तों Honda DO के launch के साथ ही आपको एक और 2-wheeler का option मिल गया है अगर आप एक PS6 compatible engine वाला scooter खरेदना चाह रहे थे तो और अगर इसके अलावा भी आप इस scooter के बारे में कोई और जानकारी चाहते हो तो comment section के तरू हमसे पूछ सकते हैं और अगर आपको एक वीडियो पसंद रही हो तो इसको लाइक और शेयर करना बिना भूलेगा और साथ ही हमारे चैनल भी सब्सक्राइब करना याद रखेगा अगर आपने और आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सो फ्रेंट्स बने रहे ड्राइब डाउन के साथ हम जल्दी आपसे फिर मिलेंगे तब तक क्लिए अपना ख्याल रखिये and keep driving